दोस्तो कहते हैं कि जानवरों पर हद से जाला रिस्वास करना भी जान को जोक्र में ढालना होता है ऐसा ही चपड़ा के मन मोहन के साथ हुआ जो रक्षामधन के परव पर अपनी बेन से राकई बनवा रहा था उसी के साथ उसके हाथ में दो साप थे जिसके साथ वो कर्तब भी दिखा रहा था उसी के साथ अपनी बेंच से वो रांखी बनवा रहा था उसी बीच उसके आसपास 20-25 लोग इस वीडियो को कैप्चर भी कर रहे थे और ये सापों के साथ कर्तब कर रहा था जितने में एक साप उसकी उंगली को काट देता है जैसा कि इस वीडियो में दिखाई दे रहा है जिसके बाद मन महन की कुछी गटों में मौत हो जाती है उसे होस्पिटल ले जाता है लेकिन वहाँ उसे मृत गोसित कर दिया जाता है कहते है कि जानवर कैसा भी हो अगर किसी जानवर पर आप हच से ज़्यादा विश्वास करते हो तो वो आपकी बेवकूपी है इस वीडियो में साप नजर आ रहा है कि किस प्रकार ये वैक्ती जानवरों पर ज़्यादा विश्वास करता था जो कि उसी के लिए मौत का काराण बन गया बागी दोस्तों आपको बता दू कि चपरा के मन मोहन जो कि 25 साल के थे वो कई दसक से साप और कई जानवरों का इलाज करते थे जक्मी जानवरों का इलाज करते थे उसमें सबसे ज़्यादा वो सापों का इलाज करते थे बागी दोस्तों इन्हों ने कई सापों का रेस्क्यू करके उनका इलाज किया है फिर भी उन सापों की दुआ भी इनके काम नहीं आई कहते है कि जानवरों पर हर्च से ज़्यादा बरोसा करना जान को जोखिम में डालना है जान को गवाना है जो की इस वीडियो में साप दिखाई दे रहा है बागी दोस्तों आपका इस वीडियो पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बता है तब तक के लिए बाए बाए